आज है World Hypertension Day, जिसे की Silent Killer Day भी कहा जाता है। क्या हम अपने lifestyle में changes करके इसको ठीक कर सकते हैं। मैं आपके साथ share करने वाली हूँ चार simple home remedies जिसे आप आज से ही start कर सकते हैं। अब इसमें सबसे पहले तो आता है garlic यानि की lesson। ये एक blood thinner का काम करता है, हमारे blood flow को regulate करता है और clotting के chances को कम करता है। तो आपने करना क्या है? सुबह सुबह आप दो garlic cloves को पानी के साथ निगल सकते हैं। अगर आप चबा के खाएं तो और भी अच्छा है। अगली चीज है black pepper यानि की काली मिर्च। अगर आप काली मिर्च लेते हैं, तो ना सिर्फ ये BP को कम करने में मतद करती है, बलकि बड़े हुए heart rate को भी कम करने में मतद करती है। तो आपने करना क्या है, आपने lukewarm water लेना है, कुनगुना पानी, उसमें 2-3 pinch काली मिर्च के लेने हैं, और इसे आप early morning लें या फिर bedtime पे लें, तो आपको maximum फायदा मिलता है। अगली चीज है, अरजुन की छाल, जो की antioxidants में बहुत रिच होती है, और body में जो inflammation है, उसको कम करती है। इसमें ऐसे-ऐसे enzymes होते हैं, जो की BP कम करने में मतद करते हैं। तो आपने क्या करना है, एक इंच जितना piece लेना है, रात को उसे पानी में सोक करके रखना है, सुबह ओठके पानी को थोड़ा सा warm करना है, और तब उसे पीना है। आप इसका powder भी यूज कर सकते हैं। और चौथी चीज है black sesame seeds, यानि की काले तिल, जो की iron और calcium में बहुत रिच होते हैं, और BP कंच्रोल करने में मतद करते हैं। आप इसे लड़ू की फॉर्म में ले सकते हैं, या फिर इसकी recipe भी मैंने अपने चानल पर शेयर की हुई है, आप उस तरह से ले सकते हैं। तो ये चार चीज़े हैं, इन्हें आप लेना शुरू करें, इन में से जो आपको convenient लगता है वो आप लें और आपको भी जरूर फायदा होगा।